कहां से खरीदना है, कितने का खरीदना है, कितने का बेचना है, कैसे प्रॉफिट मार्जिन कमाएंगे, कैसे आप फंगिसाइड एक्सपोर्ट करेंगे और एक्सपोर्ट करके कैसे डॉलर भारत में कमा के लेके आएंगे। जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो गवर्नमेंट के कुछ बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे। गवर्नमेंट के बेनिफिट में सबसे पहले पायदान पे आता है फंगिसाइड को आप एक्सपोर्ट करके कैसे चार लाख रुपए कमाएंगे हर महीने। क्वांटिटी उसमें सेम ही आता है। देखिए मैं बताता हूँ, इधर आइए, देखिए आप इसको अगर यहाँ देखेंगे, मेरे सामने आइए, इधर यहाँ कैमरे से दिखाइए, ऊपर दिखाइए।
एक्चुअली फोर्टी फीट का कंटेनर, आइए मैं दिखाता हूँ इसको, आप पूरा डिटेल दिखाता हूँ। आइए आइए मेरे साथ में आइए, इधर ये देखिए।
How to export agriculture product from India. Bharat से एग्रीकल्चर प्रोडक्ट कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कहां से बेचेंगे, कहां से खरीदना है, कितने का खरीदना है, कितने का बेचना है, कैसे प्रॉफिट मार्जिन कमाएंगे। वैसे तो बहुत सारे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है, पर यहां पे हम सेलेक्ट कर रहे हैं फंगिसाइड। जैसे पेस्टिसाइड्स होता है, ऐसे फंगिसाइड से जो प्लांट्स है, जो एग्रीकल्चर प्लांट्स है, उसके ऊपर फंगस ना लगे तो फंगिसाइड्स भी होता है, फंगिसाइड्स भी यहां से एक्सपोर्ट होते हैं। और भारत का उसमें मोनोपोली, भारत सबसे ज्यादा फंगिसाइड एक्सपोर्ट करता है। हम लोग इंपोर्ट भी करते हैं पर एक्सपोर्ट सबसे ज्यादा करते हैं। कैसे आप फंगिसाइड एक्सपोर्ट करेंगे और एक्सपोर्ट करके कैसे डॉलर भारत में कमा के लेके आएंगे, ये सारा डिटेल स्टडी इसी वीडियो में आपको मिलने वाला है। जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो गवर्नमेंट के कुछ बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे। गवर्नमेंट के बेनिफिट में सबसे पहले पायदान पे आता है डीबीके, ड्यूटी ड्रॉबैक, जो कि आपको कस्टम द्वारा दिया जाता है। तो डीबीके आपको मिल रहा है फंगिसाइड्स में 1.2% of your commercial invoice value, proforma invoice नहीं, कॉमर्शियल इनवॉइस वैल्यू जितना भी है उसका 1.2% आपको डीबीके मिल रहा है, ड्यूटी ड्रॉबैक। आईईएस की बात करूं, गवर्नमेंट के इंसेंटिव, आईईएस में आपको मिल रहा है इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम तीन परसेंट का, अगर आप एमएसएमई में रजिस्टर्ड है और एमएसएमई में रजिस्टर्ड नहीं है तो जीरो परसेंट मिल रहा है। अगर मैं आरओडीडीपी की बात करूं, यानी RoDTEP, remission of duties and taxes on export product, तो आरओडीडीपी आपको मिल रहा है यहाँ पे point eight percent of your FOB value. जितना भी आपका FOB value, free on board value है, उसका सीधा सीधा पॉइंट एट परसेंट आपको आरओडीडीपी मिलता है। रोड टेप फंगिसाइड को आप एक्सपोर्ट करके कैसे चार लाख रुपए कमाएंगे हर महीने। जब आप इंडिया से, भारत से, हिंदुस्तान से इसको खरीदते हैं, फंगिसाइड्स पर लीटर लिक्विड फॉर्म में ले लीजिए, सो ये हंड्रेड रुपीज से थ्री हंड्रेड रुपीज पर लीटर के हिसाब से मिल जाती है, अलग अलग कंपनीज की आती है। सो आप अनब्रांडेड भी बेच सकते हैं और किसी कंपनी से एनओसी लेके उसका भी सेल कर सकते हैं, या फिर बाद में आप मैन्युफैक्चरिंग में भी आ सकते हैं। तो तीन सौ रुपए लीटर वाली जो एक्सपोर्ट क्वालिटी की फंगिसाइड अच्छी क्वालिटी की जो आती है, तीन सौ रुपए पर लीटर आपने खरीदा और पांच के एल, फाइव मीट्रिक टन बोले या पांच लीटर आपने मटेरियल खरीद लिया, एक एलसीएल कार्गो आपका रेडी हो गया पंद्रह लाख रुपए का। अब एक लाख रुपए आपके लग जाते हैं जो चुटर मुटर खर्चे होते हैं, जैसे लोडिंग अनलोडिंग का खर्चा, पैकेजिंग का खर्चा, गुड्स इंश्योरेंस का खर्चा, लोकल इंश्योरेंस का खर्चा, लोकल ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा। तो ये टोटल जो खर्चे हैं वो हम एक लाख रुपए लिख लेते हैं आसान भाषा में समझने के लिए। अब इसमें गवर्नमेंट के कुछ बेनिफिट्स भी मिलते हैं, जैसे डीबीके मिल रहा है, आरओडीडीपी मिल रहा है, तो ये टोटल आपको टू परसेंट का मिलता है। सर रुपीज में बताइए, अगर रुपीज में देखें इस कैलकुलेशन के हिसाब से आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज मिलने वाले गवर्नमेंट के बेनिफिट्स। सर मेरा कितना फाइनल बाइंग प्राइस हो जाएगा? बाइंग प्राइस आपका हो जाएगा पंद्रह लाख रुपए जितने में आपने खरीदा, प्लस एक लाख रुपए जो आपके खर्चे होने वाले, minus thirty thousand rupees is equals to हो जाता है fifteen point seven zero lakh rupees.
अब ये एक्सपोर्ट कितने में हो रहा है, इसका एफओबी प्राइस क्या है फंगिसाइड्स का, जो हमारी टेक्निकल टीम ने घंटों रिसर्च करके इधर उधर वेबसाइट्स पे रिसर्च करना, फिजिकली लोगों से बात करना, दुकान पे जाके बात करना, घंटों रिसर्च करके जो आपके लिए डाटा लेके आते हैं आपका टाइम सेव करने के लिए, हमारी मेहनत आपको पसंद आती है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं टीम वर्क। आप टीम वर्क लिखिए, टीम वर्क से ही काम होता है, अकेला आदमी कुछ नहीं कर पाता, टीम वर्क से काम होता है। तो जब आप इसको एक्सपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट करने में जो आपका एफओबी प्राइस आ रहा है वो चार सौ रुपए से पांच सौ रुपए पर लीटर आ रहा है। हम मिनिमम प्राइस भी लेते हैं कि भाई तीन सौ रुपए का आपने खरीदा और चार सौ रुपए का आपने बेच दिया, पांच टन माल बेचा यानी पांच केएल, तो वो बीस लाख रुपए का आपका कार्गो निकल जाता है, एक्सपोर्ट हो जाता है। सो मेरा प्रॉफिट मार्जिन कितना हुआ सर? तो आपका यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन होगा बीस लाख रुपए, यानी जितने में आपने बेचा माइनस fifteen point seven lakh rupees जितने में आपने खरीदा था, इज इक्वल्स टू हो जाता है four point three zero lakh rupees. यानी हर कोई एक एवरेज Exporter भी चार लाख रुपए आसानी से कमा सकता है फंगिसाइड को एक्सपोर्ट करके। कहां एक्सपोर्ट करूं सर, वो भी टॉप फाइव कंट्री बताता हूं जो इसका सबसे ज्यादा इंपोर्ट कर रहा है। सो बेसिकली उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है ब्राजील। ब्राजील ने 5222 शिपमेंट्स लास्ट ईयर खरीदे फंगिसाइड्स के। वियतनाम जो हमारे पास की कंट्री जानते हैं ना आप, तो वियतनाम ने भी 4000 शिपमेंट खरीदे, नीदरलैंड ने 3000 शिपमेंट खरीदे, फ्रांस ने भी 3000 शिपमेंट खरीदे और यूएसए ने 2800 शिपमेंट खरीदे। अगर मैं एचएस कोड की बात करूं, जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो एचएस कोड भी जरूरत पड़ेगी आपको, तो ये 38 नंबर चैप्टर में आता है, जीरो एट इसका सब चैप्टर है। फर्स्ट फोर डिजिट सेम होना सभी कंट्री में अनिवार्य है, मैंडेटरी है। तो एचएस कोड बन जाता है three eight zero eight nine two one zero. इसको आप इजीली रिसर्च कर सकते हैं। अगर मैं एक्सपोर्ट के प्रोसेस की बात करूं कि सर एक्सपोर्ट का प्रोसेस होता कैसे है, how to export, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है प्रोडक्ट सेलेक्ट करना। हमने प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लिया, फिर आपको बायर फाइंड करना है। बायर फाइंड करने के लिए जो टोटल 15 मेथड्स आपको ट्रेनिंग में सिखाए जाते हैं वो सारे आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दीजिए। फिर आपको बायर को वेरीफाई करना है, is there any party fraud, how to identify them. वो जो प-, पार्टी को वेरिफिकेशन के लिए आपको जो ट्रिक्स सिखाई जाती है ट्रेनिंग में वो सारी आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दीजिए। फिर बायर को आपको कन्विंस करना है, why should I buy from you gentleman, आपका क्या यूएसपी बहुत अच्छा है, आपका प्राइस बहुत अच्छा है, आपका क्वालिटी बहुत अच्छा है, आप बाकी लोगों से अलग कैसे, जो आपका यूएसपी रेडी कराते ट्रेनिंग में वो सारा आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दीजिए। और ये एक ऐसा प्रोडक्ट है, इसमें आता है एडवांस, और जब पेमेंट ले ले बायर से तो फिर कर दीजिए उसका बीआरसी, जो कि आजकल होता है ईबीआरसी, इलेक्ट्रॉनिक बैंक रियलाइजेशन सर्टिफिकेट, जो कि इसका एडवांस वर्जन भी आ गया जिसको बोलते हैं आईआरएमएस, इनवर्ट रेमिटेंस मैसेज। अब अगर मैं एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की बात करूं तो ये केमिकल है, मेरे से पहले आप ही बता देंगे सर इसमें कैपेक्स सील लगेगा। सो जिसका आरसीएमसी रजिस्ट्रेशन मेंबरशिप सर्टिफिकेट मात्र दस हजार पांच सौ रुपए देके आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर मैं टॉप कंपिटिटर कंट्रीज की बात करूं, यानी वो कौन-कौन सी कंट्रीज जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे हम लोग खुद आते हैं भारत, हिंदुस्तान। आपने भारत को नंबर वन पोजीशन पे रखा हुआ है। सो भारत ने लास्ट ईयर अठारह हजार सात सौ शिपमेंट एक्सपोर्ट किए हैं। एज पर वोल्जा डाटा फंगिसाइड्स के जर्मनी नंबर टू पे आता है, जर्मनी ने 9000 शिपमेंट एक्सपोर्ट किए, बेल्जियम ने 6000 शिपमेंट एक्सपोर्ट किए, स्पेन ने 5.8 थाउजेंड शिपमेंट एक्सपोर्ट किए, फ्रांस ने 5.6 थाउजेंड शिपमेंट एक्सपोर्ट किए। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर उस भारतीय को शेयर कीजिए जो कि आगे ग्रो होना चाहता है, एक्सपोर्ट करना चाहता है, भारत में डॉलर कमा के लाना चाहता है और अपनी वेल्थ को क्रिएट करके बढ़ाना चाहता है, स्केल अप करना चाहता है। हर किसी को आप इसको शेयर कीजिए और भारत का एक्सपोर्ट बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.
क्या आप सक्सेसफुल Exporter बनना चाहते हैं और एक एक्सपीरियंस्ड मेंटर को ढूंढ रहे हैं जो आपकी हेल्प करेगा आपका export import business start करने में step by step? Then you can join our practical training for export import. Training को ज्वाइन करने के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.rsglobalexport.in और you can call us on triple eight two three five seven zero five eight और nine zero one four five eight two five two three. What are you waiting for? Call now.